सो हेलो नमस्कार एवरीवन, मैं आपकी होस्ट आलिया एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ हमारे आपके official YouTube channel Yamuna express पे Gurudev Real Estate में। हम आ गए हैं एक नई न्यू न्यूज़ और न्यू अपडेट के साथ आपके सामने। जैसे कि आप सब जानते हैं, नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर डे के हिसाब से जो काम है उसमें तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और तेज़ी से उसे डेवलप किया जा रहा है। उसके फाइनल मोड की तरफ 2024 के नज़दीक हम पहुंचते जा रहे हैं। इसी तरह से उस पर काम भी काफ़ी स्पीड में हो रहा है। हर एक चीज़ पे, हर एक न्यू अपडेट हर एक पहलू पे हमें मिल रही है। तो इसको देखते हुए एक नई अपडेट आ गई है, क्योंकि सबसे बड़ा और जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है इस एयरपोर्ट के लिए वो है एयरलाइंस का। कौन सी एयरलाइंस इसमें फाइनलाइज्ड हो रही है, कौन सी एयरलाइंस सबसे पहले यहाँ से उड़ान भरेगी, ये भी एक बहुत बड़ी एक तरह से कह सकते हैं गुत्थी थी जो अब सुलझ गई है। एक तरह से आप ये समझ सकते हैं कि जिसको फाइनलाइज किया गया है वो कौन सी एयरलाइंस है, वो सारी चीज़ें आज आप देखेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक देखिए, मैं न्यूज़ स्टार्ट करने जा रही हूँ। नोएडा एयरपोर्ट और इंडिगो के बीच एमओयू साइन, जेवर हवाई अड्डे से पहली उड़ान इंडिगो की उड़ेगी। तो बेसिकली जो फाइनलाइज एयरलाइंस है वो है इंडिगो। और आगे क्या इस मीटिंग में चर्चा हुई है हम उस पर एक बार रोशनी डालेंगे। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट यानी कि एनआईए और इंडिगो एक साथ मिलकर धमाल मचाने वाले हैं। बेसिकली दोनों मिलकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विस्तार करने वाले हैं। दरअसल शुक्रवार को नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड कंपनी और इंडिगो के बीच एक एग्रीमेंट साइन हो गया है। जो एग्रीमेंट साइन हुआ उसके मुताबिक अब दोनों एयर कनेक्टिविटी के विस्तार और विकास पर साथ मिलकर काम करेंगे। दोनों ने एक दूसरे को आश्वासन दिया है कि नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से हर यात्री को हाईटेक और बेहतर सुविधा दी जाएगी। यह करार नई दिल्ली में शुक्रवार को हुआ। इस मौके पर नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के सीईओ क्रिस्टोफ और इंडिगो के सीईओ पीटर एल्बर्स मौजूद रहे। तो इन्हीं दोनों सीईओ के बीच बेसिकली ये मीटिंग हुई है दिल्ली में। यात्रियों के सफर को बेहतर बनाने का काम होगा। इस दौरान नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के सीईओ ने कहा कि इंडिगो के साथ हुए इस करार से हम उत्साहित हैं। इंडिगो के पास घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मजबूत आधार है। हम लोग सिर्फ एयर कनेक्टिविटी के क्षेत्र में ही नहीं बल्कि यात्रियों की सुविधाओं और सहूलियतों को उनके मुताबिक दिए जाने के क्षेत्र में भी आगे काम करेंगे। और साथ ही साथ जो यात्रियों को इस फील्ड में जो ट्रैवल करेंगे, यात्रियों को सफ़र के अनुभव को भी बेहतर बनाने का हम काम करेंगे।
साथ ही इसके एयर कनेक्टिविटी को मजबूती मिलेगी। वहीं इंडिगो के सीईओ ने कहा कि हम इस एयरपोर्ट के 2024 में होने वाले उद्घाटन को देख रहे हैं। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट प्रबंधन के साथ मिलकर यात्रियों को सुकून भरा हवाई सफर देने का काम करेंगे। इस एयरपोर्ट का प्रथम चरण यानी कि फर्स्ट जो रनवे है के साथ, फर्स्ट रनवे के साथ ये स्टार्ट हो जाएगा 2024 के अंत तक ऑपरेशनल हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के अंदर और बाहर एयर कनेक्टिविटी को मजबूत करेंगे। राष्ट्र को विकास के पंख देने में सबसे आगे है इंडिगो। इसके साथ इंडिगो नोएडा एयरपोर्ट के लिए उद्घाटन वाहक बन गया है। यह तेजी से बढ़ते भारतीय विमान बाजार को समर्थन देने की प्रतिबद्धता के भारत की सबसे बड़ी एयरलाइंस इंडिगो के साथ साझेदारी यात्रा करने वाले लोगों के विशाल मार्ग नेटवर्क की पेशकश करेगा। साथ ही भारत की एयरलाइन के रूप में इंडिगो हमेशा से अग्रणी रही है। कनेक्टिविटी बढ़ाने और राष्ट्र को विकास के पंख देने में सबसे आगे है इंडिगो। तो नोएडा एयरपोर्ट में हमारा ऑपरेश-, ऑपरेशन होगा, उत्तर प्रदेश के लोगों को अद्वितीय कनेक्टिविटी प्रदान करेंगे। तो टोटल ये सारे करार हुए हैं जो इस मीटिंग में आ, नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के सीईओ और साथ ही इंडिगो के सीईओ जो बैठ के बैठक हुई है उसमें ये सारी चीज़ें फाइनलाइज्ड हो गई हैं। तो अब आप भी क्लियर समझ लेंगे कि जब आप 2024 में पहली उड़ान यहाँ से भरेंगे तो आप इंडिगो एयरलाइंस में सफ़र करेंगे। तो ये काफ़ी अच्छी और बड़ी अपडेट थी। धीरे धीरे चीज़ें खुलती जा रही हैं कि 2024 से पहले ही सब कुछ आपके सामने हाजिर हो जाएगा जब इसका उद्घाटन होगा उसके पहले ही कि और क्या-क्या चीज़ें वहाँ पे काम कर रही हैं और क्या-क्या चीज़ों में वर्क हो रहा है। तो बेसिकली ये नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से न्यूज़ आ रही थी जिसे हम आपके साथ लेकर हाजिर हुए हैं। आपको हम बताते चलें कि आगे हम और भी वर्क कर रहे हैं तो हमारे चैनल के माध्यम से आपको बहुत सारी नई चीज़ें भी अब देखने को मिलेगी। हम उस सेगमेंट पे भी हमारी आईटी टीम लगातार काम कर रही है। तो अब आने वाले टाइम में आपको हमारे चैनल के माध्यम से बहुत कुछ नया देखने को भी मिलेगा, कुछ नए प्रोजेक्ट्स पे भी हम आपको अपडेट देंगे, उसके साथ ही साथ कुछ नया रूप भी हमारे चैनल पे आपको चीज़ों का देखने को मिलेगा। तो ज़्यादा चीज़ें आप तक पहुंचती रहें और अपडेट मिलता रहे उसके लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें अभी से, ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। साथ ही हमसे कांटेक्ट करने के लिए इन लोकेशन में परचेज करने के लिए, चाहे वो Greater Noida हो या येडा सिटी, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। कांटेक्ट का मीडियम है 9873442971, ये नंबर है मिस्टर नरेंद्र यादव सर का। 9667519002, ये नंबर है मिस्टर कपिल यादव सर का।
9958548641, ये मेरा नंबर है। आप इन तीनों नंबर पे कॉल करिए। किसी भी तरह की कोई भी क्वेरीज, डाउट होता है या परचेजिंग से रिलेटेड कुछ जानना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं इन नंबर्स के थ्रू। साथ ही हमारा office address AC-14P Ansal Golf Link-1 Adjoining Yamuna Expressway Authority Greater Noida ये रहा, तो आप इस पे आके हमारे ऑफिस भी विजिट कर सकते हैं। सारी चीज़ें आपके पास अवेलेबल है, हमसे जुड़ने के सारे मीडियम आपके पास हैं, तो आप हमसे ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.